तू ही सागए है तू ही किनारा रूंडता है तू किसका सहारा एक प्रश्न सूसर वो छे सासरे जवूं एटले शूं एक भाईबंदे तेना जिग्री मित्र ने आप प्रश्न पूछें बे भाईबंदो वच्चे आवा प्रश्नों था है त्यारे बे माथी कोई गंबीर न थी होतूं पहला ने उडाव जवाब मल्यों जहां एक सासू होए औने एक सस्रो होए तेने के वाई सासरूं बे नटकट तरूणी होए नाना छोड़नी डालखी रमाडता वातो मांडी एक के जरा गंबीर थाई ने बीजी बेंपणी ने पूछूं है अले आ सासरे जवूं एकले वडिशूं बीजी चुलबुली ना हाथ माथी उपवन लत्ता छोटी गई के जरा शान्त थाई गई बनने वच्चे स्तप्तता अचवाई गई पुछाएलो प्रश्ण अभ्यास कमनी भार्नों होए तेम बनने बेंपणियों ज्यां उबिहती त्यां बेसी पड़ी ठाउकी थाई ने जवाब विचारवा लागे प्रश्ण पुछनारे तेनी बेंपणि सामें जोयू तो तेनी आखमा जलजड़ी आहता ये तो गभराई गई के माराथी कहीं खोटो प्रश्ण थाई गई वो केशू पन ते कशू समझावी ना सकी यने मुंगी मंतर थाई आकार्श सामें ताकी रही धर्ती संध्यामा लोक्यू करी प्रविष्टा चंदर सामें जोयू ने ते स्वगत कशुक बूलवा लागे अविरत अस्खलित अविस्मरणिया ये जो बुली तेमा आकाश मा थी उत्रेलो जवाब अतो जेम चांदा मामाने घरे जईये एम आपने सांसरे जवानू त्यां जवू कपरू तेमज त्यां थी पाँचा फरू पन कपरू चता कपरूशू थे विचारया वगर त्यां जवानू मारा नानीमामाने केता के बेठा दिकरी नशिवदार कारण एने एक भवमा बेए घरने सजावानू शनगारवानू और पोती का गणी ने निरलेप थैने छोड़ी जवानू भाग्या मलू छे दिकरी भगवान ना साचु का आश्रिवात गणाए करण के बापना घरे ते सर्जग बने औने सासरे जईने ते सरजन करे जो सासरे जवानी वात आवे नियाग चल काई ते स्वाभाविक छे पन तू ए पन जानी लेजे के सासरे जवानी मजा होई छे हो अपना पिता जेवाज एक परणे वाला लागे एवा पिता त्यां होई जने सस्राजी केवानू रिवाच छे आपनी मा जेवी एक वालकूडी माता सासराम होई तेने सव सासु जी कईने बोलावे छे अवे आ सस्रा जीमा मारा पप्पा जीने औने सासुमानी मूर्तिमा मारी मम्मी निहाळवनु काम तो मारूजने के मने भारमवार मम्मी पप्पा नती शिक्यु के बेटा जे विद्रुष्टी ते विशुष्टी हाँ मारा पोती का घरे फूल थाए तो पप्पा ने नो तुगंतु औने चिन्दियु काम नो करूँ तो मम्मी पन गुशे थती जती ने सासरे गया पची त्या आउँ बने तो कई नारास्तोलू थवाए पप्पा ने दोडी ने वलगी पड़ती ने तेने हसावी देती औने मम्मी ना पालो मसंताई ने खोड़ा मबेसी पड़ती तेनो वाल जितीज लेती ने ससरा जीमा मारा पप्पा ने भाळू औने सासू जीमा वाली मम्मी निहाळू तो पची तेओने वालना दर्या जेवी दीकरीश लागूने हाँ अली ये खरूं के सास्रामा पहली बार पग मांडूने त्यार्थी मारा घरमा जाऊं छूं तेवी लागणी लईने प्रवेशूं तो आब दोशक्य बने प्रेत्न पूर्वक नहीं हो सहज ताथी रेती नदीनी जेम सास्रामा पहलो प्रवेश्क करूं तो सव तेनी शितल ताथी बिंजाय वगल्नर है अने हा शवने लाग्णीती भिंजावामां आपने साथ मले आपना पात्रनू और जिग्री मित्रो जेवा DRG और नननंद बानो मारी नानी बेन मारो वदाढ करती त्यारे हुँ क्या ममी नेखेवा दूर्ती थी ते नननंद बाँ एकले मारा वालमनी नानी बेन अवे ते बे जणनों वदाड करशे, मारो ने तेना भाई नू, कईवान तोने, त्यामे बनने मड़ी चिबावली नणंदबाने मनावी लेशों, काउटने, नणंदबाने पाण, आपनी साथे फ्रेंड्शिप करवी जोई छे, आपने जणा पहल करवाने, आपनी साडी, आपनी जवेलेरी बले पेरेने, ते नोई वट पड़े, आम थवा लागे, एटले आपनी दोस्ती पाकी, अरे आब जी वात थी, ये मिठडी वात एछे, के मने मारो साथीदार मलेचे सास्रामा, जेना स्वपन जोई जोई ने उचल्या करती थी, एपती थयो, त्यारे तो हूँ एनी पत्नी कईवाईशने, अने पती देवने जीते लेवानी अग्नाज शक्ती, तो इश्वरे पत्नी ने डिव्य बेट रूपे आपी छे, अमें बन्ने मन थी, संवेगो थी, लाग्नी थी, विचारो थी एक थैशूं, तो अमारा द्वारा कोई नवु जीवन सर जाशे, त्यारे हूँ पत्नी बटी अने माता केवाईश, स्थित्वनी पूर्णतानी एति व्यखडी, मने मात्रुत्व प्राप्त थाशे, आ सासरा नामधारी कुटुम विव्यबाव ना थी, हूँ माबनी मारी वाली मम्मिना नक्षे कदम जीवा लागिश, हवे शांती थी विचार, कि लग्ण एक स्थ्री माटे, तो मात्रु शक्ती प्राप्त करवानी यात्रानू पहलु कदम छे, माता मात्र पोताना बालक नीज नहीं, समग्र कुटुम नी, सगली परमपरा नी, शूब विचारो नी, दिव्य आचरो नी, अवे बोल सक्खी, कि मारा नानी मानी वाद साची ने, कि दिक्री यतले भगवान ना साच्चा आशिरवादू. तुही सागे है, तुही किनारा, डूंडता है तो किसका सहारा, डूंडता है तो किसका सहारा,